तो गाइस आज के स्वीडियो में हम देखेंगे अपने एचिसी के ओसी एम के चैप्टर नंबर 6 का पाट 5 पाट 4 तक हम लोगोंने लास लेक्चर में कवर कर लिया था जिसके अंदर हम लोगोंने देखा था बहुत सारी तो वो काफी important question था उनमें से दो तीन के बारे में जो मैंने बताया था आपने आई हो वीडियो को पूरा देखा होगा तो आपने सुना होगा वो चीज को कि क्या क्या चीज है important थी उसके अंदर start करते हैं 6.3 जिसका नाम है social responsibility towards protection of environment यानि business की क्या जिम्मेदारी बनती है अपने environment को बचाने के लिए business हर एक तरह का resources को use करता है तो वो इसका obligation है यह इसके जरूरी है क्यों कहीं ने कहीं environment को protect करें वो किसी पी तरह से imbalance create ने करें यानि balance हमेशा बना रहे है बिजनस क्या क्या करता है नीचे दिए गए diagram आप देख सकते हो business extract करते है raw material को उसको अच्छी तरह से use नहीं करेगा resources को पुरी तरह से waste generous करेगा बहुत ज्यादा तो यह सब चीच influence दा लेगा environment के उपर यानि कहीं नहीं कहीं एसर दा लेगा इंडेस्टिलाजेशन रिजल्ट इन एंवर्मेंटल पॉलिशन में generating हजाड़ेस वेस्ट हजाड़ेस वेस्ट बहुत खत्रनाग चीज़ों को प्रेड्यूस करता है बिजनस और रिस्क बढ़ाता है एंवर्मेंट के ऊपर इनवर्मेंटल इसुज लाइक लॉस अप बायोडैवेसिटी अपनी खराब होती है उस चीज से और सारी चीजों को काफी निवस्टान पोचता है बिजनस एफेक्ट बिजनस अवर्मेंट एयर पॉलिशन फइलाता है बिजनस वाटर पॉलिशन फइलाता है सांट कि हम सीधा four hours पर जाते हैं four hour होता गया reuse recycle recovery and reduction reduce करो यानि पहले तो waste को reduce करो अगर waste हो भी गया तो उसे वापस से use करो वापस से recycle करो और उसे recover करो यह four hour को अभियाद रखना इसे underline कर सकते हो first point कहा है wherever possible waste reduction is preferable option waste को जहां तो को सके कम करो second क्या है आपको एक effort डालना है waste produce then every effort should be made to reuse एक effort डालना है कि हम उसके कहीं ने कहीं reuse कर ले तिसरा है recycling the third option recycling should be considered to waste which cannot be reduce or reuse जो reuse नहीं हो सकता जो recycle नहीं हो सकता उसे में recycle करना जरूरी हो जाता है finally it may be possible to recover material or energy from the waste which cannot be reduce or reuse or recycle जब तीनों ही चीज़े नहीं हो तो आप उससे क्या करो उसका मतलब क्या होता है character क्या सही है क्या गलत है इन सब चीजों के बारे में बात करें तो हम इसी ethics बोल सकते हैं सही गलत की पहचान ऐसा आप लिख सकते हो हाँ पर ethics means to set for the rules and principle that organization should follow while doing a business ethics मतलब को rules and regulation है जिसको follow करके किसी भी business organization को चलना चीए है ethics refer to a code of conduct like business are expected to follow while doing a business follow करके चलो अगर आप business कर रहे हो तो इन rules and regulation को follow करके चलो through the ethics standard is set for the organization to regulate their behavior अपने behavior को किस तरह से regulate करना है उस तरह का एक standard बन जाता है this helps them in distinguishing between the wrong and right path for the business यही चीज़ तो business को अप एक skill देती है कि वो पहचान सके कि गलत क्या है सही क्या है इन सब सीजों के पहचान उनको होने लगती है ethics deals with a concept such as the right and wrong good and bad fair unfair just and unjust इन सब चीजों के बारे में आपको legal illegal proper improper इन सब के बारे में क्या होता है आपको एक knowledge आ जाता है ethics के वज़े से definition क्या है business ethics is a study of business situation activity and decision where issues of right and wrong are addressed बस इतना लिख लो एंड्रीव क्रेंग ने दिया है काफी दो लाइन का easy definition है आप इसे रट सकते हो आसानी से right and wrong के बारे में आपको अगर पता है तो आप ethics follow कर रहे हैं फीचर देख लेते हैं ethics का business यह काफी importance रहने वाला आपका पहला है code of conduct code of conduct क्या कुछ rules and regulation है जिसके base पर आपको business को चलाना है यह यह आपको बताता है what to do what not to do क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए society के भले के लिए welfare of society all business must follow this code of conduct यह code of conduct को follow करके चलना चाहिए second based on moral and social values it contain moral and social principles rules of doing a business social principle principle मतलब का होता है rule होता है कुण सा rule business को चलाने का rule this include self control अपने पर control होना चाहिए consumer को protection होना चाहिए society का welfare होना चाहिए कहीं ने कहीं society को आपको service भी देना होगा यह और उनको fair treatment मतलब सही treatment देना होगा social group not to exploit other किसी को आपको social नहीं करना होना है exploit नहीं करना है gives protection to the social group social group such as the consumer को देना है आपको employee को देना है businessman को देना है government को देना है shareholder को देना है हमने already इसके बारे में पढ़ दिया है provide a basic framework it gives a social culture economic legal and other limit of business business was conduct within this limit जो भी आपको economic legal limit मिले हुए government से इसके अंतरगत रहें के आपको काम करना जरूरी हो जाता है यह भी एक ethics का feature है fifth voluntary business must accept the business ethics on their own खुद से अगर वो लोग accept करें voluntary वहलता खुद से अगर खुद से वो लोग business के ethics को accept करें तो काफ़ी अच्छी बात वह हो जाती है business ethics must be like self discipline discipline खुद क्यों पर discipline अदर शिये it must not be enforced by law यह law दारा enforced न किया गया हो require education guidance business must be given a proper education guidance before introducing a business ethics the businessman must motivate to implement other ethics 7 क्या relative term business like ethics relative term है change from business to business यानि business के हिसाब से ethics decide होता है it also changes from country to another country देश से देश भी अपना ethics बदलता है what is considered as a good in one country maybe bad in other country हो सकता है कोई चीजा हमारे country में अच्छी लगती हो मगर दूसरे country में उसे ban करके रखा गया हो जैसे बहुत सारे examples available internet पे जहां पर आप देखोगे कि कोई चीज हमारे लिए अच्छी हो उनके लिए खार रहा हो है जिसे मारूती कार के बात करूँ जिसे हमारे country में मारूती नाम से बिखता है मगर अगर कही सी इस्लामिक country में चला जाता है तो जहां पर मारूती हमारे इंडियन भगवान का नाम है लेकिन वहां पर पाकिस्तान की बात करें तो वहां पर मारूती महरान नाम से बिखती है क्योंकि वह लोग इंडियन गॉट की चीज़े नहीं खरीदेंगे ऐसां के सोसाइटी में कहीं ने कहीं मारूती बिखना कम हो गया था में इसके वज़े से महरान नाम से वह बिखने लेगी इसको अच्छी तरह से फालो किया जाता है और नौट इनफ पूर और डवलपिंग कंट्री डवलपिंग कंट्री में नहीं किया जाता है 6.4.4 आपका moral and social values इसके बारे में देख लेते क्या अबर values are important because they help to grow and develop हमारे जो values होते हैं वो हमें allow करते हैं help करते हैं कि हम कहीं ने कहीं ग्रो हो जाएं और अच्छे से डवलप हो जाएं decisions we make are reflected in our values जो हम decisions लेते हैं कहीं न कहीं उसकी जल्वक हमारे values में मिल जाते हैं हमने अच्छा लिया है या बुरा लिया है तो कहीं न कहीं वो हमें अपने गोल के तरफ एक specific purpose के तरफ ले जाती है social values from the important part of the culture of the society social value important part society के लिए they provide general guidelines for the social conduct values such as the fundamental rights patriotism respect for human dignity rationality sacrifice equality democracy etc अब किसी के rationality कितना अच्छा है क्या बुरा है sacrifice यानि हम sacrifice करते हैं equality यानि समानता democracy इन सब के बारे में हमें वो सिखाता है influence और behavior इना many ways अलग-अलग तरीके सा हमारे behavior को influence करता है moral values और बेस जोना perceptions of right and wrong perceptions of right and wrong social values और often based होना ट्रेडिशन इगो आनिस्टी इंटीग्रिटी पेरनेस हाड़ वर्क कोपरेशन पर्गिवनेस नेवर हर्ट एनिवन यह सारी चीजों होने के वजह से किसी को भी कहीं भी तरीके से हर्ट नहीं होना चाहिए आपकी इगो कैसा पॉनिश्टी कैसा है इंटीगिटी कैसा है उन सब चीजों से हट नहीं होना चाहिए देशिट वे एथिक्स ब्याइंड ओल बिजनस एक्टिविटीज हर एक बिजनस एक्टिविटीज के पीछे कहीं नगे एथिक्स होता है रूल सा क्रेटेड़ वाइथ तो सुसाइटी लिगार्डिंग वाट इंटीज क्रेट गुडविल इंट इकनोमिकल घेन लॉंग रन लंबे समय के बाद आज आपको सब चीज फॉलो करने में तकलीफ होगी मगल लंबे समय के बाद एक अच्छा एकनोमिक घेन आपको मिलेगा यानि पैसे कमा होगे लिए बन्स ब्लतब क्या चीज़ आपको कर आपको अपने कंजुमर के लिए गिव डियू रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट देना चीए और प्रॉफिट अपना जो होता है उससे सोसाइटी के लिए कहिने कहिए आपको यूज करना चीए अब देख लिए डॉंट क्या क्या नहीं करना चीए कहीं पर भी हेल्टी और अन्रिजनेबल प्रॉफिट मतलव यानि एक अच्छा प्रॉफिट कम आपको इसके अंदर अन्फेर कॉंपेटिशन को अवाइड करना है कॉंसेंट्रेशन अफ इक्नामिक पार को अवाइड करना है एग्रिमेंट विट फॉल बिजनेस तो कंट्रोलिंग ना प्रॉड और एफिशेंट और डायनिमिक एक एफिशेंट एक डायनिमिक तरह का बिजनेस आपको बनाना जरूरी हो जाते हैं तो यह था आपका फिफ्ट पार्ट जिसके अंदर काफी चीजा हमने कवर कर ली हैं यह होप आपको वीडियो समझ में आया होगा वीडियो को जादा करना चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा अभी की वीडियो में बस इतना ही मिलता अगले वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइट टेक केर भी से ब्याठों